तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, आपके लिए हमेशा मैं वीडियो कंटेंट लेकर के आता रहता हूँ। तो आज ऐसे एक कंटेंट और है हमारे पास, एक सैमसंग का फ़ोन है, सैमसंग J4 प्लस है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, पावर की थोड़ा सा वो है। तो ये सैमसंग का जे फोर फ़ोन है फ्रंट, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका बैक पैनल निकला हुआ है। मैं इसका मॉडल नंबर अगर आपको दिखाई देता है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जे चार सौ पंद्रह एफ, ये जे फोर प्लस सैमसंग का एक मॉडल है जो ये एफ आर पी पे है फ्रेंड। तो इसकी हम देख सकते हैं कि एफ आर पी लगी है कि नहीं लगी है, सारी चीज़ें हम यहाँ पे देख लेते हैं कि इसमें एफ आर पी लगी हुई है कि नहीं लगी हुई फ्रेंड्स। नेक्स्ट तो स्किप करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट आपको वाईफाई कनेक्ट कर लेना है। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद ये चेक कर लेना है कि इसमें जो इसकी google account है, जो इसका एफ आर पी है, लगा है कि नहीं लगा है। हम इसको बहुत ही ईजिली तरीके से करने वाले हैं। कोई भी ऐप, कोई भी पीसी, कोई भी एप्लीकेशन हम यहाँ पे नहीं करेंगे फ्रेंड्स। आपके सामने लाइव हम कोई भी यहाँ पे पीसी भी यूज़ नहीं करेंगे और सारी चीज़ें मैं आपके सामने ही करने वाला हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स आप इस वीडियो में बने रहेंगे तो आपको मैं बस दिखा देते हैं और फटाक से करते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि जस्ट ए सेकंड देख लेते हैं एफ आर पी नहीं लगी। मैं यहाँ पे कोई भी ए पी के, कोई भी पीसी यहाँ पे यूज़ नहीं करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखेंगे। अगर आपको पता है तो स्किप कर सकते हैं, अगर आपको नहीं पता है तो आप यहाँ पे जाएंगे। और कोई भी सी मेथड भी मैं यूज़ नहीं करने वाला हूँ, ना कोई सी मेथड यूज़ करने वाला हूँ, ना यहाँ पे कोई ए पी के यूज़ करने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे google account लगा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट बटन और स्किप का कुछ भी नहीं आ रहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आपको पता है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं और नहीं पता है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं कोई भी सी मेथड और कुछ भी यूज़ नहीं करने वाला हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं सारी चीज़ें मैं आपके सामने लाइव करने वाला हूँ यहाँ पे। तो फटाफट आपको यहाँ पे जाना है, इसलिए मैं देर ना करते हुए सेटिंग वाले आइकन पे जाना है। सेटिंग वाले आइकन पे जाने के बाद आपको ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये बैक वाला आइकन पे आपको क्लिक करना है, कहीं भी क्लिक नहीं करना है। जैसे आप बैक वाले क्लिक पे आइकन करेंगे तो आपको यहाँ पे गूगल वॉइस टाइप पे जाना है, गूगल वॉइस टाइप पे जाना है। और मैं पीछे का बैक पैनल हटा देता हूँ क्योंकि ये फ्रंट हिल रहा है और निकला भी हुआ है। फिर आपको यहाँ पे जाना है फ्रेंड्स, सर्च वाले आइकन पे जाना है। तो वीडियो आपको अगर नहीं पता है, मैं यहाँ पे कोई सी मेथड, कोई भी ए पी के यूज़ नहीं करने वाला हूँ। यहाँ पे लिखना है आपको ऑफलाइन, तो यहाँ पे लिखना है फ्रेंड्स आपको ऑफलाइन। तो आप देख सकते हैं ऑलवेज रिट्राई ऑफलाइन सर्च आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे जाना है फ्रेंड, आपको यहाँ पे नीचे जाना है। फिर आपको देखना है यहाँ पे मैनेज पेंडिंग सर्च, यहाँ पे आपको लिखना है। ये देखिए लिखना कुछ भी नहीं है। आपको मैं वॉइस के साथ इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप इजीली तरीके से कर सकते हैं। आप वॉइस के साथ कर लेंगे। यहाँ पे आपको नो थैंक्स कर लेना है। हर एक स्टेप आपको बताने वाला हूँ, कोई भी एक ऐसा स्टेप नहीं होगा जो मैं यहाँ पे छोड़ने वाला हूँ। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे सर्च बार पे जाना है। सर्च बार पे जाने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है गैलेक्सी स्टोर, आपको यहाँ पे लिखना है फ्रेंड्स गैलेक्सी स्टोर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये गैलेक्सी स्टोर आपका आ जाएगा। आप यहाँ पे गैलेक्सी स्टोर फुल लिख भी सकते हैं, अगर आपका नहीं आता है तो आप यहाँ पे गैलेक्सी स्टोर को आपको ओपन कर लेना है। गैलेक्सी स्टोर को ओपन करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे हम एग्री कर लेते हैं और यहाँ पे कर लेते हैं एग्री और फिर करते हैं नेक्स्ट। और उसके बाद सारी चीज़ें मैं आपके सामने फ्रेंड्स लाइव ही सब चीज़ करके दिखा रहा हूँ। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो वन टाइम अगर ये अपडेट के लिए आपसे मांगता है तो फ्रेंड्स इसको आप अपडेट कर लें, अगर अनदरवाइज अपडेट के लिए नहीं मांगता है तो आप अपडेट कभी भी ना करें। तो ये कभी-कभी अपडेट लेता है और कभी-कभी अपडेट नहीं लेता है। तो अभी यहाँ पे अपडेट है तो मैं यहाँ पे स्टोर को अपडेट कर देता हूँ, गैलेक्सी स्टोर को अपडेट कर देता हूँ। अगर आपका अपडेट मांग भी सकता है और अपडेट नहीं भी मांग सकता है फ्रेंड। तो आई होप ये वीडियो आपको प्रॉपर लास्ट तक देखिएगा, तब आप एक भी स्टेप मिस करेंगे तो शायद आपका bypass ना हो। तो आप प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो उसके बाद ये हर एक स्टेप को आप देख सकते हैं, सारा चीज़ मैं कोई भी हाइड नहीं कर रहा हूँ, सब कुछ आपके सामने ही प्रॉपर वे में बता रहा हूँ। फिर से हमें वही गैलेक्सी जाना है और गैलेक्सी स्टोर में आपको जाना है। आपको गैलेक्सी स्टोर जो हमने अपडेट किया था उसको ओपन कर लेना है। थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि ये अपडेट हुआ है और जैसे रिसेंटली अपडेट हुआ है तो थोड़ा सा इंस्टॉल होगा। तो देख सकते हैं हमारा यहाँ पे एक गैलेक्सी स्टोर, इसको हम अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद अभी यहाँ पे ट्राई अगेन, क्योंकि नेटवर्क वीक हो सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये देखिए हमारा आ चुका है। अब इसे फिर से अगर एक बार बैक हो गया तो फिर से, क्योंकि मैं लाइव कर रहा हूँ, कोई भी फेक वीडियो नहीं बना रहा हूँ यहाँ पे, तो आप वीडियो को लाइव ही देखें क्योंकि मैं आपके सामने लाइव कर रहा हूँ। जो भी बक आ रहा है, जो भी प्रॉब्लम है, तो सारा फ्रेंड्स मैं आपके सामने ही कर रहा हूँ, कोई भी स्किप नहीं कर रहा हूँ। तो ये प्रोसेस आपको करना है, आपको टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं है। अगर ऐसा होता है तो आपके साथ भी हो सकता है। अब यहाँ पे आपको फ्रेंड जैसे ही आपका गैलेक्सी स्टोर खुल जाएगा, आपको यहाँ पे सर्च में जाने के बाद यहाँ पे लिखना है प्ले स्टोर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लिखना है जो है यहाँ पे गूगल प्ले सर्विस, तो मैं लिखता हूँ। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ये पढ़ लीजिए, आपको अच्छे से लिखना है Google play service hidden setting को आपको सर्च करना है, आपको सर्च करना है। और क्योंकि मैं एक हाथ से कर रहा हूँ, मैं एक हाथ से कर रहा हूँ तो ये आप देख सकते हैं Google play service hidden setting पे आपको जाना है। तो ये फर्स्ट वाले आपको जाना है प्ले सर्विस हिडन, आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है फ्रेंड्स। और जैसे आप इसको ओपन कर लेंगे, आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे, ये देख सकते हैं आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे और यहाँ पे लेटर कर देंगे, चौदह दिन के लिए आपको यहाँ पे रिमाइंड कर रहा है। तो ये हमारा देख सकते हैं ये जो प्ले सेटिंग हिडन है वो हमारा डाउनलोड हो रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो रहा है। तो ये सारा चीज़ मैं आपके सामने स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूँ और वीडियो आप लास्ट तक इसलिए देख रहे हैं तो आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझ में आएगी। ये हमारा इंस्टॉलेशन प्रोसेस चल रहा है फ्रेंड, और जैसे इंस्टॉल हो जाएगा तो सारी चीज़ मैं यहाँ पे आपको लाइव ही करके दिखाने वाला हूँ। तो ये हमारा देखिए हो चुका है, तो हम इसे कर लेते हैं ओपन।
ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हिडन सेटिंग यहाँ पे आ रहा है, आइकन आ रहा है। तो ओपन हिडन सेटिंग पे भी आपको ओपन कर लेना है और सबसे फिर लास्ट में जाना है। आपको लास्ट में जाने के बाद आप देख सकते हैं गूगल प्ले सर्विसेज पे आपको जाना है। गूगल प्ले सर्विसेज में आपको जाना है। यहाँ पे हमने कोई भी एपीके और कुछ भी नहीं किया। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं हमारा ये पैटर्न आ चुका है। तो आपको यहाँ पे एक पैटर्न लगा देना है। तो हम इसे कर देते हैं कंटिन्यू, और कंटिन्यू करने के बाद हम एक यहाँ पे ये पैटर्न लगा देते हैं। तो कंटिन्यू कर देते हैं और यहाँ पे भी एक पैटर्न उसको कंफर्म कर देते हैं। तो कंफर्म कर दिया है फ्रेंड्स। अब उसके बाद ये, इसके बाद हमें यस I am कर देना है, इसके बाद ये भी कर देना है और यहाँ पे ऐड चलेगा तो ऐड को आपको कट कर देना है और उसके बाद सिंपली आपको फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। ये मैं फ़ोन को सिंपली फ्रेंड रिस्टार्ट कर दिया हमने। अब ये देखते हैं कि हमारा ये काम हुआ कि नहीं हुआ। फ्रेंड्स अगर ये बिना एपीके, बिना किसी ऐप के थ्रू अगर ये हो रहा है तो आप बिना सिम मेथड, तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे हमारे नए नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले फ्रेंड। तो ऐसे वीडियो मैं आपके लिए हमेशा लाता रहूँगा। तो आप देख सकते हैं सैमसंग का जे फोर प्लस है, ये इसका बैक पैनल निकल चुका है। मैंने बैक पैनल को साइड में रखा हुआ है क्योंकि वो ग्लू के कारण निकल गया होगा। तो अभी जैसे ही ओपन हो जाता है, मैं सारी चीज़ें आपके सामने, कोई भी वीडियो मैंने स्किप नहीं किया है। जितने भी स्टेप हैं आपको स्टेप बाय स्टेप ही फॉलो करने हैं और तभी जाके आप प्रॉपर काम कर सकते हैं, नहीं तो नहीं होगा। आप ट्राई करेंगे, जो भी हमारा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है आप उसको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को फॉलो करेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये हमारा एक बार कंफर्म होना चाहिए कि हमारा मेथड काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। एक बार आप पावर की दबा लें, जिससे कि आपको ये पता चलेगा कि हमारा वो लॉक हो रहा है कि नहीं हो रहा, पैटर्न हमारा जो लगा है कि नहीं लगा है। तो हम इसको देखते हैं। तो हमारा ये पैटर्न सक्सेसफुली लगा हुआ है। तो देख सकते हैं ये सीधा यहाँ पे आ गया है होम स्क्रीन पे। तो हम इसे करेंगे नेक्स्ट। आपका वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए यहाँ पे, और यहाँ पे हम कर देंगे एग्री और यहाँ पे कर देंगे नेक्स्ट। और फिर से थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि ये बूट हो रहा है सारी चीज़ें। तो यहाँ पे हमें भी कर देना है स्किप। अब देखते हैं कि जो हमारा एफ आर पी था फ्रेंड्स, वो हमारा एफ आर पी रिमूव हुआ कि नहीं हुआ। नेक्स्ट ये हमारा वाईफाई कनेक्ट है, तो हम बेसिकली यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट और सारी चीज़ें, और थोड़ा सा टाइम लग रहा है तो हम इसे करते हैं नेक्स्ट। अभी अपडेट करेगा ये चेकिंग फॉर अपडेट्स। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो मैं फिर से रिमाइंड कर रहा हूँ, आप लाइक और सब्सक्राइब बिल्कुल करना ना भूलें। और ये ट्रिक आपको अच्छी लगी, अगर आपका कोई भी एक फ़ोन काम हुआ हो तो हमें इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही कई वीडियो आपके लिए मैं हमेशा लेकर के आता रहूँगा। तो ये ट्रिक जो थी आप अपनाइएगा और काम करेगी आपकी। और चलिए अब फाइनली थोड़ा सा अपडेट हो रहा है और अपडेट जस्ट से सेकेंड मैं, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी आपको बड़ी लग रही होगी फ्रेंड्स, पर ये आपको प्रॉपर वे में करना ही करना है। तो चलिए अब ये जो हमने पैटर्न डाला था देखते हैं वो पैटर्न हमारा काम करता है कि नहीं करता है। तो हमने जो पैटर्न डाला था ये पैटर्न हंड्रेड परसेंट काम कर चुका है। कोई एपीके, कोई सिम, कोई हमने पीसी यूज़ नहीं किया है।
यूट्यूब के लिए या किसी भी चीज़ के लिए हमने यहाँ पे कोई भी टैब यूज़ नहीं किया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे चेकिंग फॉर अपडेट्स थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो कंटिन्यू आप बने रहे यहाँ पे हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट ये हमारा जॉब डन हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्किप बटन आ चुका है। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मैं यहाँ पे फाइनली इसको फाइनली आपको चालू करके ही दिखाता हूँ कि हमारा काम हुआ कि नहीं हुआ। जस्ट ए सेकेंड यहाँ पे एक्सेप्ट कर देंगे, और क्योंकि मैं फाइनली वीडियो बनाऊंगा जिससे कि आपको प्रॉपर वे में समझ में आए, इसको आप अनटिक कर लें फ़िलहाल, और यहाँ पे कर देंगे ओके, क्योंकि मैं एक ही हाथ से कैमरे को और यहाँ पे भी bypass भी कर रहा हूँ सारी चीज़ें, और जस्ट ए फिनिश टचिंग चल रही है यहाँ पे। और ठीक है, बने रहे ऐसे ही आप। मैं वॉइस के साथ वीडियो इसलिए बनाता हूँ क्योंकि आप अगर देखते हैं तो आप वॉइस सुनकर भी आप bypass बहुत ही ईजिली तरीके से कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये सारा चीज़ मैं आपके सामने एक लाइव प्रैक्टिकल और हमेशा लाइव की तरह विदाउट पीसी और आपके सामने ही कर रहा हूँ, और कोई भी जो भी एरर आ रहा है तो आपके सामने ही मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो फटाफट ये हम सेटिंग्स को, सारे सेटिंग्स को आगे बढ़ा देते हैं, स्किप कर देते हैं और यहाँ पे फिनिश कर देते हैं। फटाफट थोड़ा सा और टाइम लगेगा जितना आपने देखा है, तो एक मिनट और लास्ट तक देख लें कि एक्चुअल में काम हुआ कि नहीं हुआ या फेक वीडियो तो नहीं है सारी चीज़ें। तो यहाँ पे हम इसको डन कर देते हैं, और क्योंकि आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है तो वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखें फ्रेंड्स, जिससे कि सही में समझ में आए, प्रॉपर वे में आपको समझ में आए कि एक्चुअल में हमारा ये काम वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इसीलिए मैं सारी चीज़ें यहाँ पे आपके सामने लाइव और यहाँ पे करेंगे कंटिन्यू और यहाँ पे भी कर देंगे फिनिश। और ये देख सकते हैं हमारा ये जॉब डन हो चुका है, हंड्रेड परसेंट जॉब डन हो चुका है। और ये वही फ़ोन है जो कि मैं आपके सामने लाइव कर रहा था, और ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं जो हमने इसमें किया है वो आप भी ट्राई करिए, अगर आपका होता है तो बहुत अच्छी बात है और हंड्रेड परसेंट ही होगा। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही आप बने रहें।